महाविकास अघाड़ी आज है, कल रहेगी इसका पता नहीं। एनसीपी सुप्रीमो sharad pawar के इस बयान ने कांग्रेस और शिवसेना उद्धव गुट को परेशान कर दिया है। पवार के इस बयान के बाद महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी गठबंधन में टूट की अटकलों को और बल मिल गया है। पहले ही खबर थी कि ajit pawar के साथ एनसीपी का एक बड़ा हिस्सा बीजेपी शिंदे सरकार के साथ हाथ मिलाने को तैयार है, और अब sharad pawar का ये बयान, इसके बाद ये तो कहा ही जा सकता है कि अंदर खाने कुछ ना कुछ खिचड़ी तो पक ही रही है। रविवार को अमरावती में sharad pawar मीडिया से मुखातिब थे। महाविकास अघाड़ी गठबंधन के सवाल पर पवार ने जो कहा वो विरोधाभासी तो था, लेकिन साथ में उसमें एक बड़ा इशारा भी छुपा हुआ था। पवार ने कहा कि हमारी इच्छा है कि हम साथ में काम करें, लेकिन इच्छा से क्या होता है। आगे विधानसभा और फिर लोकसभा का चुनाव है, सीट बंटवारे का मुद्दा है, सभी पार्टियों की अपनी अपनी समस्याएं हैं। आज अघाड़ी है लेकिन कल होगी या नहीं ये नहीं पता। sharad pawar के बयान को लेकर जब महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि पवार साहब बहुत अनुभवी नेता हैं, जो वो कहते हैं उसमें गंभीरता होती है।
sharad pawar का इस तरीके से बयान आना महाराष्ट्र की सियासत के लिए कैसे है, महाविकास अघाड़ी के लिए?
मैं इतना ही कहूंगा, आदरणीय sharad pawar साहब ये बड़े अनुभवी नेता है। उनका जो वक्तव्य है ये महत्वपूर्ण है और उसको हमेशा जो कहते हैं उसे उसमें गांधीर्य होता है, गंभीरता होती है। इतना ही मैं कहूंगा, जिनको जो सोचना है, समझना है वो समझ लें।
हालांकि उद्धव गुट को अब भी भरोसा है कि गठबंधन बना रहेगा और सब साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे। संजय राउत ने तो यहां तक कहा कि मेरी पवार साहब से बात हुई है, उनके बयान का गलत मतलब निकाला जा रहा है।
अघाड़ी रहेगी। पवार साहब ने जो कहा है उसका विपर्यास किया जा रहा है। इस महाविकास अघाड़ी के कर्ता धर्ता जो है प्रमुख नेता, उसमें uddhav thackeray जी है, राहुल गांधी जी थे उस वक्त, हाँ, और माननीय पवार साहब थे, आज भी है और रहेंगे। दो हज़ार चौबीस में हम एक साथ चुनाव लड़ेंगे। ये पवार साहब की भूमिका कल थी, आज भी है और आगे भी रहेगी।
लेकिन इस तरह के बयान असमंजस की स्थिति पैदा कर रहे हैं।
मुझे लगता है ये बयान आप उनका समझ लीजिए।
भले ही संजय राउत गठबंधन को लेकर आश्वस्त हों, लेकिन हाल के दिनों में sharad pawar के बदले रंग ढंग विपक्षी खेमे के लिए अच्छी खबर नहीं है। पहले अडानी मुद्दे पर जे पी सी की मांग को गलत बताना, फिर सावरकर की तारीफ, पी एम मोदी के डिग्री विवाद को खारिज कर देना और फिर बंद कमरे में अडानी से घंटों की मुलाकात, ये तमाम वो घटनाक्रम है जो बी जे पी से sharad pawar की नजदीकी की ओर इशारा कर रही है।
हालांकि भतीजे ajit pawar के बीजेपी के साथ जाने के अटकलों पर sharad pawar ने कहा कि अगर कोई उनकी पार्टी को तोड़ने की साजिश रच रहा है तो उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करनी होगी। दूसरी ओर बीजेपी से नजदीकियों की खबर के बीच ajit pawar के एक बयान ने सबको चौंका दिया है। हाल ही में ajit pawar ने कहा था कि वो सौ फीसदी महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बनना चाहेंगे और एनसीपी दो हज़ार चौबीस के विधानसभा चुनावों का इंतजार करने के बजाय अभी भी मुख्यमंत्री पद पर दावा ठोक सकती है। ये तो ajit pawar ही बता सकते हैं कि किस आधार पर वो इतनी बड़ी बात कह रहे हैं, लेकिन इतना तो तय है कि बहुत जल्द महाराष्ट्र की सियासत में कुछ बड़ा उलटफेर होने वाला है।